हमारी कहानी एक लड़की को मिट्टी में दफनाने के साथ शुरू होती है तब वो कहती है कि जह हम कोई गलती करते हैं हमें माफी मागनी चाहिए और चाहिए कि वैसी गलती फिर कभी ना करें आज एक खुपसूरत लड़की नानो का उसके नए स्कूल में पहला दिन है बास्केट बॉल खेल रहे तीम यंग लड़के उसे अपनी क्लास में देखने के लिए एकसाइटेड है क्योंकि वो उसका चेहरा देखना चाते हैं और कहते हैं वो कितनी क्यूट है जब उन्होंने उसे बाहर से देखा उन्हें लगा कि वो सुन्दर, क्यूट और फलर्टी है और शायद नानो भी उनमें इंट्रेस्ट रखती है उसके बाद उनके टीचर उन्हें पनिश्मेंट देते हैं क्योंकि वो अपने प्रैक्टिस को छोड़ कर वहां आये थे ये देखकर नानो अपने क्लासमेट से उन तीनों लड़कों के बारे में पूछती है एक दोस्त जिसका नाम टिम है नानो के बगर में बैठी है टीचर सजा देता है और उन्हें फ्लैक पूल के चारों ओर दोड़ने के लिए कहता है और ऐसा लगता है कि वो सभी नानो के बारे में जानना चाहते हैं अब तेर लड़कों में से एक लड़का टिम को नानो को स्नेक्स देने के लिए कहता है लेकिन टिम उन स्नेक्स को खाने से मना कर देती है क्योंकि वो नानो का बचावा कुछ नहीं खाना चाहती इससे पता चलता है कि टिम नानो को ना पसंद करने लगी है क्योंकि उसे नानो का उन लड़कों का अपनी तरफ ध्यान अट्रक्ट करने से जलन होने लगी है जिस लड़के को वो पसंद करती है कुछ तेर बात तीनों लड़के नानो के दोस्तों के लिए दो 콘सर्ट की टिकट देते हैं ताकि वो नानो को अपने साथ उनके घर पर ला सके क्योंकि उनके पेरंस काम के सिलसिले में बाहर गए है वो दोनों लड़के अमना कर देती हैं क्योंकि उन लड़कों के इरादे ठीक नहीं लग रहे गोल मटोल दोस सूसती है कि हर कोई केवल नानो की तरफ अट्रक्ट है और उसे प्यार करना उसे अपना बनाना चाहता है इसलिए वो नानो से और भी ज़्यादा जलने लगती है लेकिन ट्यो नाम की लड़की को इससे कोई प्रॉबलम नहीं है एक लड़का नानो को सफेद गुलाब देता है लेकिन वो कहती है उसे गुलाब पसंद नहीं है यह सुनकर उसकी फ्रेंट सबको एक मैसेज भीजना शूर कर देती है नानो के बारे में कि वो कितना दिखावा कर रही है वो बस फ्लर्ट करना चाहती है तीनो लड़कों के साथ वो उसके बारे में बुरे बुरे मैसेजेज भीजना शूर कर देती है इससे भी बुरी बात ये है कि वो सब ये मैसेच करने लगते हैं कि नानो किसी के साथ भी फ्री में सेक्स करके खुश हो जाएगी तीन लड़कों में से एक लड़का ट्यू से पूछता है कि आने वाले एक्जाम्स के लिए वो लेसंस को एक्स्पेंड करें लेकिन वो लड़का नानो को देखने में दिल्चस्पी लेता है जिससे ताउ नराज हो जाती है और गुस्से से कमरे से बाहर ट्वालेट में रोने चली जाती है ट्यू नानो के लिए बहुत गुस्से में है और उसे नानो से जलन होने लगती है क्योंकि उसका क्रश उसकी तरफ अट्रेक्ट हो रहा है वहाँ वो टिम से कहती है कि वो नानो को उन लड़कों के घर पर ले जाएगी जहां वो उसे ड्रिंक कराएंगे चोटी सी पार्टी के दौरान सभी लड़के शराप पी रहे होते हैं पागलोंगी तरह और नशे में दूत हो जाते हैं लेकिन नानो ऐसे पी रही है जैसे वो पानी पी रही हो वो नॉर्मल रहती है उन दो लड़कियों नानों को भ्योश करने के लिए उसे नेंद की गूली देने का प्लान बनाया जलन ने इन दोनों लड़कियों को अंधा कर दिया वो उसके ड्रिंक में नेंद की गूली मिला देते हैं कुछ देर बाद वो भ्योश हो जाती है और उनमें से एक लड़का नानो को लेकर कमरे में आता है उसके साथ रेप करने के इरादे से और बाकी दो लड़के उसके बाद उसका रेप करेंगे ये लड़का उसके साथ रेप करने वाला है लेकिन वो वापश होश में आ जाती है और उस लड़के से कहती है कि उस लड़के को उसके साथ सेक्स करने से पहले पूछना चाहिए था दरासल उस लड़के को नानो से सौरी बोलना चाहिए क्योंकि उसने जो किया वो गलत था फिर भी उन्होंने सौरी भी नहीं का और उसके साथ सेक्स करना चाहता है नानो अपने दोस्तों को एक और मौका देना चाहती थी उसके लिए दरवाजा खोलने के लिए फिर भी उसकी फ्रेंड्स ऐसा नहीं करती और ला परवाही से कहती है कि वो उसे तब बाहर आने देंगी जब वो लड़का उसका रेप कर चुका होगा वो लड़का उसके साथ पूरी ताकत से रेप करता है और बाहर खड़े लड़के जल्दी से उनकी बारी आने का वेट कर रहे होते हैं वो सभी इस पल का आनंद लेते दिख रहे थे और भूल गए थे कि क्या सही है क्या गलत नानो के साथ रेप के दौरान वो आलंद लेने लगा फिर नानो चिलाती है और पागलों की तरह हसती है उसकी आवाज दवाने के लिए वो लड़का उसका गला दवाने लगता है और धमगुटने से नानो मर जाती है अब लड़का उसकी खामोशी से इतना डर गया था कि उसने सभी को अंदर आने को कहा और कोई सद्वे में था लेकिन कोई प्रैनिंग नहीं कर रहा था उसके हल्थ करने के लिए वो अरश्ट होने से डरते थे तब लड़कियों ने तुरंट एक आइडिया दिया कि वो से चुटकारा पालेंगे वो नानो को सुनसान जगह पर ले गए और उसे दफना दिया अचानक सब कुछ उल्टा हो गया जब नानो की जान में जान आई लेकिन उनोंने नानो पर कोई दया नहीं दिखाई उन्होंने उस पर अपनी खुदाई के ओजार से उसके सीर पर वार किया और उसे दफनाने के लिए जल्दबाजी की भले ही वो अभी भी चेंदा थी उसे दफनाने के बाद सभी ने अपने कर्मों के लिए माफी मागी सुभा सब स्कूल आ गए लेकिन वो सभी इस बात से आहत थे कि कल रात उन्होंने क्या गलत किया रेसमे तरीके से नानो हमेशा की ज़रा स्कूल आती है उसके दोस्तों को जटका देती है देखें, वो नानो से बात नहीं करते, क्योंकि उनने लगता है, वो नानो नहीं है ये देखकर, उन पाचों ने फिर डिशकशन किया कि आगे क्या करना है कि नानो को फिर से मार डाला जाए क्योंकि वो सब कुछ जानती है कुछ दिर बाद नानो अपना फोन लेने उसी जगह आती है नानो बिस्तर पर लेट जाती है और अपना फोन उठाती है उन सबी के लिए देखना काफी डरावना था उसके साथ किये गए बलातकार का सारा सीन फोन में रिकॉर्ड हो गया था ये सबी सबूर जोने गरिफता करा सकते थे वोने याद लाती है कि उन लोगों ने उसके साथ क्या किया उन्होंने उसे एक बार और मारने की कोशिश की वो एक ही गलती को बार बार कर रहे थे और बार बार माफी मांग रहे थे जलन और हवस ने उन्हें अंधा कर दिया था लेकिन इस बार उन्होंने नानो से पंगा लिया था जो चुप नहीं रहने वाली उन्होंने ना जाने कितनी बार उसे मारने की कोशिश की उसे बार बार लात मार कर उन्होंने रुकने से इंकार कर दिया और मारना जारी रखा जब तक उनके पास उसे मारने के options खतम नहीं हो गए वो सब डर के मारें वहाँ से भाग जाते हैं इसके बाद नानो हमेशा की तरह school आती है वो सब जिसने उसे मारने की कोशिश की वो डरने लगते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं और यह एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है आप लोग इस काहने के बार में क्या सोचते हैं क्या माफी मागने से आपके बुरे कर्मों को भुलाया जा सकता है मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में तब तक अपने ख्याल रखें चाचा